राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा आज श्रीनगर पहुँचेगी यहां लाल चोक पर राहुल गांधी तिरंगा जंडा फैराएंगे सुबह साड़े नौ बजे अवंती पुरा के चुसरू सेक्टर से भारत जोड़ो यात्रा शुरू होगी इस दोरान कॉंग्रेस वर्किंग कमीटी के नेता यात्रा में शामिल होंगे कॉंग्रेस महासचिप प्रियंका गांधी भी सुबह से ही यात्रा में शामिल होंगी राहुल गांधी की सुरक्षा को लेकर कॉंग्रेस पहले ही सवाल खड़े कर चुकी है कॉंग्रेस पार्टी ने आरोप लगाया था कि उनकी सुरक्षा में चूप हुई है जिसके बाद राहुल गाधी की सुरक्षा और बढ़ा दी गई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी आज सुबह 11 बजे मन की बात करेंगे साल 2023 में मन की बात कारिक्रम का ये पहला एडिशन होगा मन की बात सुनने के लिए बीजेपी नेताओं ने पहले से ही व्यवस्था कर ली है बीजेपी शाशित राज्यों के रेडियो और टेलिविजन पर नेता मन की बात सुनेंगे मन की बात का ये 97 वाँ एपिसोड होगा पियम मोधी प्रतेक महीने के आखरी रविवार को मन की बात करते हैं जिसमें देश के प्रमुख विशेयों पर अपनी बात रखते हैं केंद्रिय मंतिर परश्ट की आज एहम बैठक है पियम मोधी की अध्यक्ष्टा में होने वाली इस बैठक में बजट कुले कर चर्चा होगी बजट में इस साल होने वाले विधान सभा चुनाओं और 2024 के लोग सभा चुनाओं को भी ध्यान में रखा जाएगा बैठक में इन सभी पहलूओं पर विस्तार से चर्चा होगी ये बजट आमजन के लिए कितना उपयोगी है ये बात जनता को कैसे समझाया जाए इस पर भी पियम मोदी मंत्रियों को सुझाव दे सकते हैं असम के मुख्यमंत्री हेमंत विश्व सर्मा ने प्रेगनेंसी और चाइल्ड बर्थ को लेकर बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि महिलाओं को सही समय पर मां बन जाना चाहिए वरना उन्हें शारेरिक परेशानिया हो सकती है मुख्यमंत्री ने कहा कि उनकी सरकार कम उम्र में लड़कियों की शादी और कम उम्र में मैटरनिटी को रोकने के लिए प्रतिबद्ध है सर्मा ने कहा कि 14 साल से कम उम्र की लड़कियों से शारेरिक संबंध बनाना अपराध है मुख्यमंत्री ने उन लोगों को अगाह किया जो बाल विवाह करते हैं उन्होंने कहा कि अगले 5-6 महीने में हजारों लोग सलाखों के पीछे जा सकते हैं मद्यप्रदेश में भारती वाई से ना कि दो फाइटर जेट सुखोई 30 और मिराज 2000 दुरगहट नगरस्त हो गए जिसमें पाइलट की मौके पर ही मौत हो गई रक्षा मंत्राले के सूत्रों के मताबिक ये हाथसा हावा में दोनों लड़ाकोई मानों के बीच टक्तर की वज़ा से हुआ हाथसे को लेकर वरिष्ट अधिकारियों ने बताया है कि शुरुवाती तोर पर ये बता चला है कि दोनों फाइटर जेट ने गौालियर एर बेस से उड़ान भरी थी सुखोई के पाइलट दुरगहटना से करीब 120 किलो मिटर पहले विमान से बाहर निकल गए थे पाइलट के इजेक्ट कर जाने के बाद विमान नीचे आने तक हवा में उड़ता रहा और फिर मुरेना में दुर्खटना ग्रस्त हो गया वाइव सेना ने हाथसे की जाच का अधिश दिया है राश्पती भवन के मुगल गार्डन का नाम बदल दिया गया है अब इसे अमरित उद्ध्यान के नाम से जाना जाएगा राश्पती की उप्रेस सचीव नवीका गुपता ने बताया कि सोतंतरता के अमरित महतसप के मौके पर भारत के राश्पती ने राश्पती भवन के उद्ध्यानों को अमरित उद्ध्यान के रूप में एक सामानी नाम दिया है अब राजपती भवन के सभी उध्यानों को अमरित उध्यान के रूप में जाना जाएगा केरल के राजिपाल आरिफ मुहमद खान ने शनिवार को त्रिवननद पूरम में हिंदू कॉन्फलेम में भाग लिया इस दोरान उन्होंने कहा कि वो आभारी हैं कि उनके योगदान का सम्मान हो रहा है लेकिन मेरी शिकायत है कि आप मुझे हिंदू क्योंने कहता है आरिफ मुअमद ने कहा कि मुझे ने लगता कि हिंदू एक धार्मिक शब्द है बलकि एक भौकलिक शब्द है उन्होंने कहा कि कोई भी जो भारत में पैदा हुआ है, कोई भी जो भारत में पैदा अन्न खाता है, कोई भी जो भारत की नदियों से पानी पीता है, वो खुद को हिंदू कहने का हगदार है, उन्होंने कहा कि आपको मुझे हिंदू कहना चाहिए UP के CM योगी आदितनाक ने सानातन धर्म को राश्टी धर्म मताया है योगी ने रायस्थान के जालोर में ये बयान दिया लेकिन उनके इस बयान के बाद सियासी भूचाल मच गया कॉंग्रेस कनेता उधित राज ने सानातन धर्म पर बिना टेपणी करते हुए पूचा दूसरे धर्म का क्या वहीं अख्रेश यादब ने कहा कि बीजेपी धर्म की ठेकडार नहीं हो सकती है जबकि आरजेटी सांसाद मनोजा ने करारा प्रहार करते हुए पूचाया कि क्या सीएम योगी पूरे देश को जलाने की कोशिश कर रहे है प्रदानमंतरी नरेंद्र मोदी ने शनिवार को रायस्थान का दौरा किया चार महिने में ये पियम मोदी का चौथा रायस्थान दौरा है पियम ने गुर्जरों के आरादे भगवान देव नरायन के 1111वे अफ़तरन दिवस में शिरकत की और फिर आसीन में लोगों को संबोधित किया पियम ने कहा कि हम लोग अपने हजारों साल पुराने इतियास और संभेता पर गर्व करते हैं भारत के वल भुभाग नहीं है बलकि हमारी संभेता, संस्कृती और संभावनाओं की एक अभिव्यत्ती है आज भारत अपने भविश्य की नीव रख रहा है गुर्जर समाज की जो नई पीड़ी है जो युवा है वो भगवान देव नारण के संदेशों को उनकी सिक्षाओं को और मजबूते से आगे बढाए ये गुर्जर समाज को भी ससक्त करेगा और देश को भी आगे बढाने में इससे मदद मिलेगी साथियों 21 सदी का ये कालखन भारत के विकास के लिए राजस्तान के विकास के लिए बहुत एहम है करनाठक दोरे पर पहुँचे ग्रेमंतरी अमिल्चा ने धारवार में रोज्चो किया और कई कारिकृणों में हिस्सा लिए इस दोरान समर्थकों की भारी भी देखी गई धारवार में एक जनसभा को संबोद्धित करते हुए अमिल्चा ने काँग्रेस सिर्फ एक ही परिवार की सेवा करना चाहती है समाजवादी पाटी का द्यक्ष अखलिश यादव ने बीजेपी पर बड़ा हमला बोला अखलिश यादव ने कहा कि बीजेपी के लोग हमको शूद्र मानते हैं हम उनकी नजर में शूद्र से ज्यादा कुछ भी नहीं है अखलिश यादव ने कहा कि बीजेपी को ये तकलीफ है कि हम संत महात्माओं से आशिरवाद लेने क्यों जा रहे हैं दरसल अखलिश यादव लखनों में गोमती नदी के किनारे माप पितामरा मंदिर में चल रहे माप पितामरा 108 महायगी में शामिल होने पहुँचे थे इस दोरान अखलिश की आदव का इंदू महासवा अखिल भारतिय विद्यारती परिश्ट के साथ हैं इंदू संगटनों के कारेकरतों ने वियूद किया और जम कर नारे बाजी की साथ ही अखलिश को काले जंडे भी दिखाए अखलिश आदव ने कहा कि बीजेपी ने यहां गुंडे भेजे थे बीजेपी धर्म की ठगेदार नहीं हो सकते बीजेपी के लोग पिश्टों को शूद्र दलित को शूद्र मानते हैं उनको ये तकलीफ है कि हम उनके धार्मिक स्थान पे क्यों जा रहे हैं गुरू संत लोगों से आशिवाल लेने के लिए बाजपी आई यहोंने बेजा और कोई परसासन का पुलिस का अधिकारी नहीं था और जितनी पुलिस परसासन थी सब रात में अटा थी याद रखे बीजेपी के लोग समय बदलता है समय बदलेगा तो उन्हें भी पता लग जाएगा कि इसी तरह की विवस्ता उनके लिए होती है बीजेपी ने शनिवार को त्रिपुरा विधान सभा चुनाओं के लिए 48 उम्मिदवारों की पहली सूची जारी कर दी इस सूची के नुसार मुखी मंतरी मानिक सहा को टाउन बोर्दवली से उम्मिदवार बनाया गया है इस सूची में केंद्री मंतरी और त्रिपुरा पश्रिम की लोगसभा सांसद प्रतिवा भौमिक का भी नाम है जो धनपुर विदानसभा से अपनी किसमत आज़नाएंगी साट सदस्यों वाली त्रिपुरा विदानसभा का कारिकाल 22 मार्च को खत्मो रहा है राजजी में 16 फरवरी को विदानसभा चुनाओ के लिए वोट डाले जाएंगे गोपाल गंज में आपसी विवाद को लेकर एक छात्र की हत्या कर दी गई मामले में आकरोशित लोगों ने चवराहे के पास शब को रखकर विरोत प्रदर्शन शुरू कर दिया इस दोरां भारी संख्या में लोगों का हुजू मुमण पड़ा लोगों ने आकरोशितों को समझाने की कोशिश की लेकिन लोग शान तहीं हुए जिसके बाद पुलिस ने स्तिती को नियंतरित करने के लिए लाठी चार्ज किया फिर गुस्साई लोगों ने पत्थरबाजी शुरू कर दी जिसमें कई पुलिस कर्मी भी ज़क्मी हो गए ग्रेटे नोड़ा में एक 55 साल के अधिर व्यक्ती ने नशे की हालत में मासूम भाई बहन के साथ डिजिटल रेप किया आरोपी पिडितों का पडोजी है आरोपी की शराब के नशे में बच्चों के साथ डिजिटल रेप किया गया कटना की वक्त माता पिता नौकरी के चलते घर पर मौजूद नहीं थे दोनों मजदूरी के लिए गये थे घर में उनके पांच बच्चे रहते थे आरोपी शराब के नशे में घर पर आकर बच्चों के साथ खेलने लगा साथ साल के बच्ची और छे साल के लड़के की मॉलिस्टेशन करते हुए डिजिटल रेप किया जब बच्चों की परिजन घर लोटे तो बच्चों ने पूरी बात बताई जिसके बाद परिजनों ने पूलिस को शिकायत की और करवाई की मांग की फिलाल पूलिस ने आरोपी को ग्रफतार कर लिया यूपी के शाजापूर में यूवक का अपरहंड कर उसकी हत्या करने का मामला सामने आया है आरोपियों ने शब को बरिली की रेलवे ट्रैक पर खेक दिया था जिसके बाद मामले में पूलिस ने संसनी खेस खुलासा किया है इस मामले में पूलिस ने यूवक की पत्नी और भावी समेट 6 आरोपियों को ग्रफतार किया है पुलिस को आरोपियों ने बताया कि मृतक युवक की पत्नी ने तांत्रिक को दो लाग की सुपारी देकर उसकी हत्या करवाई थी क्योंकि पत्नी अपने पती की शराब की लट को छुड़वाना चाहती थी फिलाल पुलिस ने छे आरोपियों को जेल भेज दिया है सहरसा में हाथ्यारबंद बदमाशों ने किसान की गोली मार कर हत्या कर दी दरसल किसान घर में परिवार के साथ सो रहाता तभी घर पहुचे बदमाश ने पहले नाम पुकारा फिर सिर में गोली मार दी और फिर घर स्किटते हुए घर के बाहर ले गए मृतक की पतनी ने गौ Lawrence के ही पिता पुत्र पर हत्या का आर्वप लगाया है हत्या के विरोध में लोगों ने सडग जाम कर आगजनी की पुल्स ने गुसाय लोगों को समझानी की कुशिश की फिलाल आरोपी फरार है पुलिस आरोपियों की तलाष में जुटी है